हेलो गाइस, माइनेम इस राज सतार और आप देखरें राजजिला तो इस वीडियो में आपको बताने माला हो कि VPN, what is the VPN और VPN को क्यों यूज किया जाता है और VPN कैसे यूज होता है और free VPN और paid VPN में क्या फरक है तो इस वीडियो में यह सारे topics cover Social Media तो वीडियो अच्छी लेग दी तो प्लीज लाइक करदेना और चैनल को सब्सक्राइब करदेना तो ज्यादा कुछ बखवास की बगया वीडियो चालो करते है let's do it VPN मतलब virtual private network मतलब की VPN क्यों यूज होता है तो VPN हम यूज करते हैं सेफ हमारी ब्राउजिन के लिए हमारा डेटा कोई लीक ना करे करें इसलिए VPN ज्यादा यूज करते और एक ज्यादा लोग storing करते हैं कि जो वेबसाइट हमारे कंट्री में सपोर्ट नहीं करते उस वेबसाइट को एक्षस करने के लिए VPN का ज्यादा यूज किया तो या हम अपना डेटा प्राइब प्राइवेशी सी हम पोई क Vietnamese, मतलब, हम इंडिया में मेठे जासे Amazon सर्च किया तो यह पेले जाएगा server पर जाएगा जो हम जिस brand का हम नेक यूज करते हैं तो उसके पर जाएगा तो वहाँ से Amazon पर collect करेगा तो Amazon को Amazon का page वो server पर जासे हमारा internet connections लिया है अपर जाकर वहाँ से हमारे device में आएगा तो एसे जाके हमारे पर page खुल जाता है तो जो भी हम search करते वह जो इतना भी हमारा data वह आपर पूरा collect हो जाता है कि हम क्या क्या सर्च कर रहे हैं अपने IP address से और फिर वह Amazon को हमको मिलेगा तो VPN से क्या होता है जो अपने IP address से वह change कर देता है और हम जिस country को हम VPN से select करेंगे वह हमारी country हो जाते है समझ लो हमने VPN use किया और हमने select किया Canada तो Canada में हमारा server आजाएगा और अपनी IP address उनके पर मतलब अपने IP address change करके encrypt करके वह Canada की हो जाएगे तो हम कुछ भी search करेंगे तो हमारे जो इंडिया के server पर नहीं जाएगा सीधा जाएगा जो Canada के server पर हम VPN से use करेंगे तो हमने समझ कि Amazon सर्च किया तो Canada पर जाएगा और Canada से वह अपने IP address से Amazon को search करेगा तो Amazon को लगे कि हमने हम Canada में बेटे हो और हमको Canada पेज बताएगा तो हमारे डिवाइस राएगा तो हमको पूरी Canadian का Amazon account हमको देखने के लिए मिलेगा और हम हमारा पूरा डेटा प्राइवेट होगा इंक्रिप्ट में जाएगा कि हमारे जोग जाएगा तो कि उसी को पता ने चलेगा सिर्फ जो VPN जो server वाला है उसको हमको डेटा पता चलेगा इसी से हम अपना इंडिया में जो कोई भी वेबसाइड ओपन नहीं होती है तो वह हम दूसरे country में जहां पर जो वेबसाइड ओपन होती है वह हम यूज एकसेस कर सकते हैं पर इसलिए जादा यूज होता है और कोई-कोई लोग तो अपनी private मतलब searching के लिए और अपनी net banking के लिए ज्यादा यूज करते हैं कि कोई हमारे hiking ना कर ले इसलिए होता है पर VPN जो हमारे मार्केट में जितने पर ले श्टोर आते हैं तो Google Chrome के extensions आते हैं हमको ज्यादा करके फ्री भी देखने के लिए मिल जाते है फ्री वीपेंस भी अवेलेबल होते है और पेड़ वीपेंस उनको पता चल गया तो वो दे दे आराम से क्योंकि हम फ्री में यूज कर रहें तो फ्री वाला ज्यादा कोई hacking के लिए यूज करता है और नॉर्मल हमारे searching के लिए यूज किया जाता है और हम netbanking भी उसके उपर बहरसा नहीं कर सकते हैं कुछ पता नहीं कि क्या कर लेंगे वो हमारे पूरा डेटा बेज भी सकते हैं इसलिए वीपेण प्री वाला और पेड वाले में क्या होता है कि हम पेड के हमारा नेटवोक पूरा मतलब प्राइवेट कर देते हैं मतलब बड़ी कमपनिया ज्यादा रखती है पेड़ वाला विव मतलब वीपेण तो उन पे थ लंफ बहुत सार अनियन विपेण जैसे अनियन रूड विट बहुत अलग बहुत शारे एक इसात बोलब हो आं। रोय वह को प् morally बत कर लो। जो हम private network use करना चाहते हैं उसके लिए use किया जाता है तो आपको समझ में आगा हो तो और खोड़े कुल questions होगे तो आप comment में पूछ सकते हो वीडियो अच्छे लेगे तो please like कर देंदा और guys Instagram भी है मेरा आला page Instagram के भी follow कर देना और चैनल पर नहीं आए हो तो please subscribe कर देना कर देना अभा करी हो तो कर दो कर दो